Hello my dear students, I hope अब आपको जो आवाज है ना वो बुलंद आवाज जा रही होगी, राइट? I hope so. कुछ तो सॉल्यूशन निकला ही है, देखते हैं कि अपना सॉल्यूशन सही निकले क्या, एक बार देख लेते हैं, रिफ्रेश वगैरह कर लेते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे। पता लगा कि स्टार्ट ही नहीं हो पा रहा, ठीक है। कल का सेशन में ऐसे ही हुआ था। कल के सेशन में क्या हुआ कि मैं लाइव तो चला गया, मैं पढ़ा भी रहा था, और बीच में पता चला कि ओबीएस बंद हो गया। Actually we stream through the software, OBS नाम है उसका, और वो ओबीएस कई बार नखरे खड़ा करता है, बट ठीक है, अपन कॉम्प्रोमाइजिंग अपन कर लेंगे इसको, don't worry for that. Hi done everybody, एकदम बुलंद आवाज आ रही है, एकदम तगड़ा धांसू, यस। सारे ग्रुप्स में डाल दो कि यस बेटा we are back and we will be rocking this session. This session is going to be super duper amazing. देखना आप, क्लास ट्वेल्थ का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पहली बार स्टार्ट हो रहा है। आप समझो, देखो क्लास इलेवेंथ में तीन चैप्टर हैं इंपॉर्टेंट, आईयूपीएसी से क्वेश्चन नहीं आता। एक बार मैं उसको बोलूंगा समय नहीं है तो छोड़ दो, आईयूपीएसी को मत देखो, उसके बिना कुछ मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा लॉस नहीं हो रहा, ठीक है ना। नहीं भी आएगा तो भी सिलेक्शन पे जोर नहीं डाल रहा, मार्क्स कम नहीं करा रहा, ठीक है ना। अब आपको देखो तीन चैप्टर थे, जीओसी, आइसोमरिज्म और हाइड्रोकार्बन, ये पूरी इलेवेंथ में अपन पढ़ने वाले हैं। इनफैक्ट ये सारी चीजें रिवाइज भी करा रहा हूं मैं कमिंग सेशंस में इन स्पेशल क्लासेस, ठीक है ना। सुबह सात से नौ की स्पेशल क्लासेस ले रहा हूं रोज। तो अभी तो मैं स्टडी विथ मी चला रहा हूं, कुछ दिनों में एक्चुअली अपन स्टडी करेंगे उन सेशंस में, ठीक है ना। तो आपको बिठा के मैं पढ़ाने भी वाला हूं। तो thank you so much, thank you so much. Sadhana Kumari कह रही है कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, थैंक यू सो मच, आप बहुत अच्छा पढ़ते हैं। पढ़ाता तो मैं सबको हूं, लेकिन आप पढ़ते हैं तभी तो आपको अच्छा लगता है, ठीक है। यस ओके, कई कई लोगों ने नींबू वींबू भी रख लिया था, तो नींबू वगैरह से नजर नहीं लगी है, बहुत अमेजिंग। कौन सा चैप्टर चल रहा है बेटा? चैप्टर है बेटा आज स्टार्ट हो रहा है haloarenes और हेलो अल्केन्स। देखो इससे कंफ्यूज मत होना, इसको कई बार लोग अल्काइल हैलाइड भी लिखते हैं इस चैप्टर को, कई बार इसको लोग हैलोजन डेरिवेटिव भी लिखते हैं, कई बार लोग इसको रिएक्शन मैकेनिज्म भी लिखते हैं, ठीक है ना। कोटा में अगर आपको पता हो तो कोटा में इसको रिएक्शन मैकेनिज्म नाम से पढ़ाया जाता है। एनसीईआरटी में आपको हेलोअरीन और हेलो अल्केन्स नाम से दिया गया है, और इसको कई बुक्स में देखोगे तो हैलोजन डेरिवेटिव्स के भी नाम दिया गया है, और कई बुक्स में इसको देखोगे तो अल्काइल हैलाइड का भी नाम दिया गया है, है ना। तो अपन अमेजिंग वे में इसको स्टार्ट करते हैं, तो कंफ्यूज मत होना। उससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मैं आपको बता दूं आपको क्या करना होता है। इन सब चीजों की नोटिफिकेशंस की कौन सी क्लासेस कब हो रही है, इन सब चीजों की नोटिफिकेशंस आपको एक जगह पे मिलती है, वो है टेलीग्राम चैनल। और आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए by clicking on the link. Link बेटा डिस्क्रिप्शन में है, तो आप इस पे प्रेस करिए, क्लिक करिए, एंटर होइए और मजा आ जाएगा।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अनअकैडमी कॉम्बैट एक फोर्टनाइटली आपके लिए लार्जेस्ट फोर्टनाइटली कंपटीशन है NEET के लिए, ठीक है ना। अनअकैडमी कॉम्बैट एक इंडिया का सबसे बड़ा फोर्टनाइटली, मतलब पंद्रह दिन पे होने वाला, तो इंडिया का सबसे बड़ा कंपटीशन है NEET यूजी के लिए। तो इसमें आप पार्टिसिपेट जरूर करेंगे, ठीक है ना। इसमें आपको बेहतरीन क्वेश्चंस मिलेंगे, एग्जैक्टली NEET लेवल के क्वेश्चंस मिलेंगे, जो इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स आपको उन्होंने उसको बनाया है उस अपने एक्सपीरियंस के दौरान। तो आप अनअकैडमी कॉम्बैट का टेस्ट जरूर दें। उसके बाद मैं आपको बता दूं, अनअकैडमी कॉम्बैट पे जब आप टेस्ट देंगे तो बेटा आपको अपना स्कोर दिखेगा, सबसे ज्यादा बच्चों में आप कंपीट करोगे, उसके बाद आपको वहां पे स्कोर दिखेगा, उसके बाद आपको यहां पे अपना लीडर बोर्ड दिखेगा कि आपकी रैंकिंग क्या है। साथ में बेटा आपको रेटिंग और आपको अवार्ड्स भी मिलने वाले हैं यहां पे। तो it is a never miss kind of a test, ठीक है ना। आपका टेस्ट भी हो जाएगा, आपकी प्रिपरेशन भी हो जाएगी। इसकी सिलेबस वगैरह के पता करना है तो आप अनअकैडमी learning ऐप पे जाइए और वहां पे Unacademy combat for NEET UG जरूर देखिएगा, ठीक है ना। जैसे आप जो भी आओगे आपको वहां पे आपकी रेटिंग, आपके मार्क्स दिख जाएंगे, लास्ट थर्टी डेज में क्या परफॉर्मेंस हुआ है, हाईएस्ट रेटिंग कितना है, कितने लेवल आपको मिले हैं, ये सब आपको वहां पे बैचेस वगैरह भी मिलते हैं, ठीक है ना। चैलेंजिंग क्वेश्चंस इसमें आपको मिलेंगे जो कि बेस्ट अनअकैडमी एडुकेटर्स द्वारा बनाए गए हैं, ठीक है। इंडिया के सबसे बेस्ट टीचर्स अनअकैडमी पे हैं और उनके द्वारा ये सब चीजें बनाए गए हैं, ठीक है, यस। उसके बाद जब आप आगे बढ़ेंगे तो देखना कंपीट विद द बेस्ट, यहां पे आपको आपकी परफॉर्मेंस भी दिखाई जाएगी एनालिसिस वाइज। तो इंडिया के फोर्ट, लार्जेस्ट फोर्टनाइटली कंपटीशन में आप यहां पे जा सकते हैं। दूसरी बात बेटा, यहां पे डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस भी मिलेंगे। ऐसा नहीं कि टेस्ट दिया गलत हो गया तो कोई बात नहीं, नहीं गलत होगा तो उसको सीखना है, अपनी गलती को तो सुधारना है इसमें। वो आपको इंडिया के बेस्ट टीचर्स द्वारा वीडियो सॉल्यूशंस आपको रिकॉर्डेड वीडियो सॉल्यूशंस यहां पे मिल जाएंगे, ठीक है, हर क्वेश्चन के। लेकिन टेस्ट के बाद टेस्ट दीजिए, उसके बाद ये होगा। So super fast and fun with real time ranking. आपको पता है हर क्वेश्चन के बाद आप कितने लोगों से आगे हैं ये पता लग जाएगा आपको। एक क्वेश्चन दिया और उसको, अच्छा इसमें फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट वाला भी कॉन्सेप्ट है, जितना पहले दोगे उतना ही रैंकिंग अच्छी रहेगी, ठीक है। तो यहां पे जैसे आप देख सकते हो एक एक टेस्ट में बेटा पचास पचास हजार लोग यहां पे एक साथ रहते हैं लाइव, और आप भी जिस टेस्ट को दोगे तो उसमें भी पचास हजार लोग लाइव रहते हैं एक साथ। तो फिफ्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स आप उनके साथ लाइव कंपीट करोगे। हर क्वेश्चन के बाद लगेगा कि आपका रैंकिंग पीछे जा रहा है, फटाक से उस अपनी स्पीड को बढ़ाओ, अपनी एक्यूरेसी को बढ़ाओ, और ये सब आपके एग्जाम में हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो ये जो कॉन्टेस्ट होने वाला है ये सत्ताईस दिसंबर को हो रहा है। तो save the date, save the date for twenty seven December, ग्यारह बजे सुबह।
अगर आप क्लास इलेवेंथ में हैं तो आपके लिए डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप वहां पे चले जाइएगा। क्लास ट्वेल्थ में है आपके लिए अलग से डिटेल्स यहाँ पे मिलेगा। अगर आप क्लास थर्टीन या फिर जिसको आप रिपीटर बैच बोलते हैं या जिसको आप ड्रॉपर बैच बोलते हैं तो वो यहां पे मिलेगा। तो तीनों के लिए सेपरेट टेस्ट है, क्योंकि तीनों के लिए सेपरेट होना भी चाहिए और तीनों का अलग अलग क्राउड होगा। इलेवेंथ वाले इलेवेंथ वाले से कंपीट करेंगे, ट्वेल्थ वाले ट्वेल्थ वाले से कंपीट करेंगे, रिपीटर रिपीटर से कंपीट करेगा, ठीक है। और इनफैक्ट ऐसे भी होगा कि आप सब मिला के भी कंपीट करेंगे और रियल टाइम रैंकिंग्स होंगे। आप देख सकते हो अनअकैडमी कॉम्बैट के ये 27 दिसंबर को हो रहा है, ठीक है ना। यस, तो ये वीडियो सॉल्यूशंस के लिए जो रिकॉर्डेड वीडियो सॉल्यूशंस आपको पीछे मिलेंगे वो ये लोग बहुत अच्छे से बनाए हुए हैं ऑलरेडी, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, और हां सबसे अच्छी बात तो मैं बताने भूल गया बेटा, आपको रैंक वन से थ्री अगर आ रहा है तो आपको वन मंथ का सब्सक्रिप्शन पहले तो फ्री मिल रहा है, या फिर वन मंथ का सब्सक्रिप्शन छह हजार का अप्रॉक्स पड़ता है या पांच हजार का अप्रॉक्स पड़ता है, तो या तो आप सब्सक्रिप्शन ले लो या तो उतने ही का अमेजन वाउचर ले लो। तो आप देख लेना, अगर आप ऑलरेडी प्लस में हैं तो इसकी जरूरत नहीं है सब्सक्रिप्शन की, आप अमेजन का वाउचर मिल जाएगा। उसके बाद रैंक फोर टू फिफ्टी में हजार रुपए का अमेजन वाउचर मिलेगा, आप कुछ भी खरीद सकते हो अमेजन पे हजार रुपए तक का और उससे ज्यादा का भी, ठीक है। चलिए, तो कॉन्टेस्ट का फॉर्मेट जो है बेटा 60 मिनट्स का कॉन्टेस्ट होगा, ठीक है। इसमें 28 क्वेश्चंस होंगे और सेपरेट कॉन्टेस्ट होंगे इसमें 11, 12, 13 वालों के लिए। फोर्टनाइटली मतलब ऑल्टरनेट संडे पे होता है, हर एक संडे गैप करके। NEET स्कोरिंग NEET के टाइप का होगा और चार सेक्शंस होंगे, Biology, physics, botany, zoology, physics और Chemistry, ठीक है। चलिए, क्लास इलेवेंथ का जो सिलेबस है आपको यहाँ पे दिख रहा है, काफी बड़ा हो गया। क्लास इलेवेंथ का जो सिलेबस है बेटा आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो आप देख लीजिए क्लास इलेवन, ट्वेल्थ और थर्टीन। आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं, आप इसमें सिलेबस नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है, अनअकैडमी कॉम्बैट के लिए। सो अभी अभी इनरोल करिए, यूज कोड अनअकैडमी, या फिर आप यहाँ पे कोड अनअकैडमी क्यों यूज करना बेटा, आपके बाहुबली सर हैं तो बाहुबली कोड यूज करना है और क्या, ठीक है ना। यस, कोड क्या करना है आपको, बाहुबली कोड इस्तेमाल करना है और आप इसको यस, ठीक है ना। हाँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना अमेजिंग सेशन। ये तो आप करते रहेंगे। चलिए, इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, एक्चुअली मैं आपको सिखाना चाहता हूं कुछ चीज, कुछ चीज सिखाना चाहता हूं और सीखने के लिए तैयार रहना। कई लोगों को यही नहीं पता है कि एक्चुअल में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते कैसे हैं। ट्वेल्थ का पहला चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर वन हम स्टार्ट कर रहे हैं, chapter number one of class twelfth chemistry, organic chemistry की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें, ट्वेल्थ का chapter number one of organic chemistry, जिसका नाम है बेटा हेलो अल्कीन्स haloarenes. इसको कई बुक्स में हेलोजन डेरिवेटिव लिखा होगा, इसको कई बार अल्काइल हैलाइड लिखा होगा, एंड डिफरेंट डिफरेंट नेम से जाना जाता है। सुनिए, आप समझो, इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं ऑर्गेनिक ये चैप्टर वन वगैरह, देखो कोई भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आप पढ़ने जाओ ना, मतलब आप कहीं से भी पढ़ने जाओ, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर सीक्वेंस में नहीं पढ़े तो गड़बड़ हो सकता है।
ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर सीक्वेंस में नहीं पढ़ते हैं तो गड़बड़ हो सकता है। सुन लो, दो मिनट की बात है बेटा। सबसे पहले आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या पढ़ना होता है, तो आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर पढ़ना होता है, ठीक है ना। आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, ये आपका जो चैप्टर है फोर टू फाइव आवर्स के अंदर कंप्लीट होता है, मतलब चार से पांच घंटे के अंदर कंप्लीट होता है, चार से पांच सेशंस के अंदर, या फिर एक साथ ही चार पांच घंटे देख जाओ तो ये हो जाएगा आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। पहला चैप्टर आपको ये पढ़ना होता है। जो दूसरा चैप्टर आप पढ़ते हो इसके बाद वो होता है बेटा जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसमें acidic strength, basic strength, plus M, minus M, you know, resonance, hyper conjugation, inductive effect, ये सब आप पढ़ते हो। तो सबसे पहले आप आईयूपीएसी पढ़ते हो, फिर आप पढ़ते हो जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। और ये सीक्वेंस होना बहुत जरूरी है, तभी जाके ऑर्गेनिक एक्चुअली दिमाग में बैठता है, ठीक है ना। तो ये सीक्वेंस का होना बहुत जरूरी है। तीसरी बात बेटा, जीओसी के बाद आपको पढ़ना होता है आइसोमेरिज्म। कई बार आप प्यार से इसको जीओसी टू भी बोलते हो, ठीक है ना। कई बार आप प्यार से इसको जीओसी टू भी बोल देते हो, अपना अपना तरीका है, ठीक है। उसके बाद बेटा चौथा चैप्टर जो होता है ना, हाइड्रोकार्बन। इतने करने के बाद क्लास इलेवेंथ आपकी कंप्लीट हो जाती है। इतने करने के बाद आपकी क्लास इलेवेंथ कंप्लीट हो जाती है। अब देखो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्लास इलेवेंथ कंप्लीट हो जाएगा, और जैसे ही आपने क्लास इलेवेंथ कंप्लीट किया बेटा, आपके 50% ऑर्गेनिक जो क्वेश्चंस आते हैं ना, वो इतने से ही आते हैं। यहां से बेटा आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में 50% क्वेश्चन आते हैं। आप जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हो या फिर आप NEET की तैयारी कर रहे हो, यही आपका सिलेबस होता है, ठीक है। अब इसको कई बार जीओसी टू के नाम से पढ़ा दिया जाता है, कई बार इसको भी जीओसी टू में इंक्लूड कर लिया जाता है। देखो अब मैं बताऊं, इनफैक्ट कई लोग इसको जीओसी वन नाम से पढ़ाते हैं, कोई बात नहीं। कई लोग इन, इन दोनों को जीओसी टू में इंक्लूड कर लेते हैं, कई लोग खाली इसको जीओसी टू में इंक्लूड करते हैं। बट अगर मैं एक्चुअल सिलेबस जो एनटीए ने दे रखा है, सीबीएसई ने अपने वेबसाइट पे अपडेट कर रखा है पहले से, तो ये एनटीए वाली वेबसाइट पे जाओगे तो इस तरह से आपको दिखेगा, ठीक है। अब हाइड्रोकार्बन में अल्केन, अल्कीन, अल्काइन के रिएक्शंस हमने ऑलरेडी कर रखे हैं, उससे बाहर आता नहीं है। हमने आइसोमेरिज्म कर रखा है, उससे बाहर आता नहीं है। हमने जीओसी कर रखा है, उससे बाहर आता नहीं है। हमने आईयूपीएसी कर रखा है, उससे बाहर आता नहीं है, ठीक है। आईयूपीएसी वैसे करने वाले किया नहीं है, ये हमने प्लस पे कर रखा है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये सीक्वेंस होता है क्लास इलेवेंथ वालों के लिए, ठीक है ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये क्लास इलेवन का मैंने शेड्यूल बताया है, और आपको इसके बाद ये पढ़ना है, इसके बाद ये पढ़ना है, इसके बाद ये पढ़ना है। This is the hack of organic chemistry. आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को हैक कर सकते हो। पता है बच्चे क्या करते हैं, सीधा हाइड्रोकार्बन से चालू करते हैं और फिर सोचते हैं बाद में जीओसी। बेटा समझ तो आ जाएगा, बट वो जो अंदर से फील आएगी ना, जो जो समझने वाली टेंडेंसी आएगी, वो इसी सीक्वेंस में आती है। देखो आप मेरे लेक्चर से पढ़ोगे तो आप तो कहीं से भी स्टार्ट कर दो, समझ तो पूरा आ जाएगा, लेकिन वो जो ग्रास्पिंग पावर, दिमाग को समझाने वाली जो पावर है ना, वो तभी आएगी जब आप इस लैंग्वेज में पढ़ोगे, इस, इस उसमें पढ़ोगे।
इस सीक्वेंस में पढ़ोगे, ठीक है। यस, नाउ क्लास 12 का जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पे आते हो ना, क्लास 12 का जब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पे आते हो, क्लास 11 ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बता दिया, अब क्लास 11 खत्म करने के बाद ही 12 करना चाहिए। मेरे लेक्चर से 12 समझ आ जाएगा, लेकिन फिर वही बता रहा हूं मैं, बिना 11 के भी 12 समझ आ जाएगा, लेकिन स्टिल अगर आपको बहुत हाई स्कोर करना है तो ईमानदारी से बताऊं तो 11th उसके बाद 12। तो इसमें सबसे पहला चैप्टर बेटा होता है हैलोजन डेरिवेटिव, जो हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहला चैप्टर होता है हैलोजन डेरिवेटिव। जो आपने हाइड्रोकार्बन पढ़ा है ना, मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूं, मैं ध्यान देना, आपने हाइड्रोकार्बन पढ़ा है सर, जैसे नॉर्मल मीथेन, किसी भी हाइड्रोकार्बन में से एक हाइड्रोजन हटाओ, तो जैसे मान लो सी एच थ्री एक्स किया, ये आपका हैलोजन डेरिवेटिव हो गया। हाइड्रोकार्बन में से एक हैलोजन की जगह, एक हाइड्रोजन की जगह हैलोजन रख दिया, हाइड्रोकार्बन में से एक हाइड्रोजन हटा के हैलोजन डाल दिया, दैट इज हैलोजन डेरिवेटिव। अगर मैं उसी को क्या करता हूं, दूसरा चैप्टर बन जाता है आपके पास अल्कोहल फिनॉल ईथर, दूसरा चैप्टर बनता है बेटा आपके पास अल्कोहल फिनॉल ईथर। इसी हाइड्रोकार्बन में से एक हाइड्रोजन हटा के मैंने अल्कोहल OH ग्रुप लगा दिया, पहले हैलोजन लगाया तो हैलोजन डेरिवेटिव चैप्टर पढ़ना है, फिर OH ग्रुप लगा दिया तो अल्कोहल फिनॉल ईथर आ गया आपके सामने, ठीक है। अगर मान लो मैं इसी को डबल बॉन्ड ओ लगा दूं तो आपको जो तीसरा चैप्टर जनरेट होता है वो होता है बेटा कार्बोनिल कंपाउंड। ये सब बेटा सीक्वेंस। अब हाइड्रोकार्बन देखो समझ सब आ जाएगा आप बिना हाइड्रोकार्बन के, लेकिन अगर हाइड्रोकार्बन नहीं पढ़ा है तो ये हैलोजन डेरिवेटिव कौन से, मैं, मैं 50 वन शॉट वीडियो बना दूं, व्यूज भी आ जाएंगे, बट बेटा समझ नहीं आएगा ना, मार्क्स स्कोर नहीं होगा ना। मार्क्स स्कोर करने का एक, एक पैटर्न है, एक स्ट्रैटेजी है, आपको फॉलो वही करना है, समझ रहे हो। तो हैलोजन इस, अब उसके बाद मान लो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं यहां पे NH2 बना दूं बेटा, एक हैलोजन हटा के, तो आपको अमाइंस ग्रुप आ जाएगा, आपके पास नाइट्रोजन कंटेनिंग, कंटेनिंग कंपाउंड या फिर अमाइंस चैप्टर आ जाएगा। बात समझ रहे हो? अगर मैं NH2 हटा के यहां पे क्या कर दूं, कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप, कर कुछ नहीं रहे, हाइड्रोकार्बन से एक एक हाइड्रोजन हटा रहे हैं, एक एक फंक्शनल ग्रुप लगाते जा रहे हैं, ठीक है, और अपने पास चैप्टर्स निकलते आ जा रहे हैं। उसके बाद आ जाएगा बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है ना, अपन कार्बोक्सिलिक एसिड पहले पढ़ेंगे, अमाइंस बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या होता है, biomolecules, polymers, chemistry in everyday life, समझ रहे हो बात को। तो ये सीक्वेंस होता है क्लास ट्वेल्थ का। अपन कुछ भी देखो, रश करने से कुछ नहीं होगा, भागने से कुछ नहीं होगा। लॉन्ग टाइम सस्टेनेबिलिटी के लिए बेटा आपको रैंकिंग, रैंक लाने के लिए बेटा आपको सब कुछ इनफैक्ट पैटर्न के हिसाब से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और मैं वो पढ़ा रहा हूं आपको, अगर आप लेक्चर्स फॉलो कर रहे हैं, अगर आपने क्लास ट्वेल्थ भी फॉलो कर लिया पूरा लाइव यहां पे अटेंड रहे, आई कैन गारंटी के बेटा मार्क्स को रोक ही नहीं सकता। क्यों ऐसा बोलता हूं? क्योंकि मैं इस चीज को प्रूव करता हूं, खाली बोलने में विश्वास नहीं रखता, मैं प्रूव करता हूं। हर चैप्टर करने के बाद पिछले 20 साल का सवाल कराता हूं, एक, एक साल 5 साल का सवाल नहीं कराता, पिछले 20 इयर्स का क्वेश्चंस कराता हूं, पूछ प्रीवियस ईयर के।
और आपको दिखाता हूं कि बेटा ये जो क्वेश्चन मैं कर रहा हूं ना, ये पढ़ा चुका हूं। तो अगर पिछले ट्वेंटी ईयर्स के क्वेश्चन कर सकते हैं तो जो नेक्स्ट ईयर आएगा वो भी उसी टाइप का आएगा, वो भी आप कर सकते हो। ये मैं प्रूफ के साथ करता हूं, ठीक है। तो ये देख लो बेटा, आपके सामने क्लास इलेवेंथ का ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ऑर्डर बता दिया और ये रहा क्लास में। अच्छा, ये चैप्टर्स देखने में पांच पांच चैप्टर्स हैं, लेकिन ये है छोटे छोटे चैप्टर्स। इनफैक्ट चार से पांच दिन के अंदर अंदर सारे चैप्टर्स को फिनिश किया जाता है, ठीक है ना। ये थोड़े, ये थोड़ा बड़ा पड़ेगा, ये थोड़ा बड़ा पड़ेगा, बट इनफैक्ट इसके बाद तो ये सारे छोटे छोटे चैप्टर्स हैं। बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर्स, ये सब तो दो दो दिन तीन दिन वाले चैप्टर्स हैं। घबराना नहीं है कि पता नहीं सिलेबस कब कंप्लीट होगा। मैंने बोला है ना पंद्रह दिसंबर के आसपास ही खत्म हो जाएगा, डोंट वरी फॉर दैट, ठीक है। तो ये रहा अपना आ, पढ़ने का तरीका, ये रहा अपना पढ़ने का तरीका, ठीक है। अब देखिएगा, स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर हैलोजन डेरिवेटिव के बारे में। अपने को पढ़ना क्या है हैलोजन डेरिवेटिव में वो मैं आपको समझाता हूं, ठीक है ना। अपने को पढ़ना क्या है हैलोजन डेरिवेटिव में वो मैं आपको समझाता हूं। और बेटा शेयर कर दिया करो चारों तरफ, मेरा काम है बट, बट मैं ईमानदारी से पढ़ाना, बाकी का काम आप संभालो। मैं पढ़ाना संभाल लेता हूं, बाकी का काम आप संभाल लो। ये शेयर, ये उधर उधर, ये सब बाकी संभाल लो, मेरे को ये संभालने दो, फिर मैं इसमें बेस्ट हूं, बाकी में आप बेस्ट हो। आप ये कर लोगे तो मजा आ जाएगा। चलिए haloalkane और haloarenes की हम बात करते हैं। इसको हैलोजन डेरिवेटिव भी बोला जाएगा, अल्काइल हैलाइड भी बोला जाएगा, घबराना नहीं, सब एक ही है। हेलो अलेन, हेलो अरीन और haloalkane क्यों बोला गया? ये आईयूपीएसी नेम है, ठीक है ना बेटा। CH3Cl it is chloromethane, इसका नाम क्या है? CH3Cl का नाम क्या है? क्लोरोमीथेन। समझना, ये जो अपने पास CH3Cl है ये क्या है? ये सर ये कुछ भी नहीं है, ये क्लोरोमीथेन है। तो क्या मैं इसका जनरल में ऐसे लिख दूं, दिस इज व्हाट क्लोरो मतलब हेलो, हैलोजन फैमिली का है हेलो, और दिस इज अल्केन फैमिली का है मीथेन, दैट मींस अल्केन। तो आ रहा है ना आईयूपीएसी के हिसाब से क्या आ रहा है? haloalkane, इसका आईयूपीएसी नाम यही तो होता है। तो बेटा अगर आप आईयूपीएसी के हिसाब से सोचोगे तो चैप्टर का नाम ये होगा। बेटा इसको कई लोग मिथाइल क्लोराइड भी बोल देते हैं, तो अल्काइल हैलाइड भी हो गया। अब इसको हैलोजन का डेरिवेटिव मतलब एक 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 हैलोजन रिप्लेस किया है हाइड्रोजन ने, हाइड्रोजन को हटा के हैलोजन रिप्लेस किया है तो हैलोजन डेरिवेटिव भी बोल देते हैं। तो घबराना नहीं है, तीनों एक ही नाम है। अब आइए एक एक करके हम पढ़ते हैं, एक एक करके हम पढ़ते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि ये आया कहां से। तो हमारे पास हाइड्रोकार्बन था। हाइड्रोकार्बन में क्या होता है सर? कार्बन भी होता है और हाइड्रोजन भी होता है। होता है क्या? बहुत बढ़िया सर, कुछ कार्बन होता है कुछ हाइड्रोजन होता है, बहुत अच्छी बात है सर, कुछ कार्बन कुछ हाइड्रोजन। अब मैं क्या कर रहा हूं, कार्बन से कोई छेड़खानी नहीं कर रहा, कार्बन से करना भी मत, बुरा मान जाएगा। तो बेटा आपको छेड़ना किसको है? हाइड्रोजन को। आपको रिमूव किसको करना है? हाइड्रोजन को। तो कार्बन उतना ही रहने दो, हाइड्रोजन हटा के हैलोजन लगा दो। समझना, हाइड्रोजन हटाया है, एच एटम हटा है और हैलोजन लग जाएगा, that means fluorine, chlorine, bromine, iodine कुछ भी लग जाएगा। दैट मींस मान लो मैं ले रहा हूं CH4, तो मैं क्या कर रहा हूं, चार की जगह तीन हाइड्रोजन रख रहा हूं और एक हेलोजन लगा रहा हूं, दैट मींस क्लोरीन। ये हो गया आपके पास हेलो haloalkane, या फिर इसको आप बोल दो अल्काइल हैलाइड, या फिर आप इसको बोल दो हेलोजन डेरिवेटिव। क्या क्या है? Compounds derived from hydrocarbon. ये हमारे पास हाइड्रोकार्बन था, इसी से तो ये डिराइव हुआ है एक हाइड्रोजन हटाने के बाद। तो कंपाउंड्स डिराइव्ड फ्रॉम हाइड्रोकार्बन, और ये कैसे डिराइव हो रहा है? तो बेटा हाइड्रोजन के रिमूवल से। सर यहां पे चार हाइड्रोजन था, अब तीन हाइड्रोजन हो गया है by replacement of by replacement of one और मोर एच एटम। हो सकता है मैं इसको दो हाइड्रोजन एटम रिप्लेस कर दूं, ये भी तो हेलो haloalkene है, ये भी तो haloalkane है, ये भी तो एल्केन अल्काइल हैलाइड है। समझ लो बात को। तो वेरी सिंपली हाइड्रोकार्बन से एक या दो एटम हाइड्रोजन एटम के रिप्लेसमेंट से आपको बनता है। आ, ठीक है, चलिए इसको हम बोलते हैं हेलोजन डेरिवेटिव। ठीक है, इसको हम बोलते हैं अल्काइल हैलाइड, इसको हम बोलते हैं haloalkane. अब सुनिएगा, अब सुनिएगा, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ये क्या है इसके बारे में बाद में बात करते हैं। अब आते हैं अल्केन्स का दूसरा नाम क्या होता है? क्या अल्केन्स को हम पैराफिन्स बोलते थे? क्या अल्केन्स को हम पैराफिन बोलते थे? यस, अल्केन को हम पैराफिन बोलते हैं। क्या मतलब होता है पैराफिन का? पैराफिन जो होता है ना, तो इसको, इसका मतलब होता है लेस रिएक्टिविटी, लेस रिएक्टिविटी। अब देखना अल्केन की अगर मैं बात करूं तो क्या इसमें सिंगल बॉन्ड होता है, सिग्मा बॉन्ड होता है? आप बोलोगे बिल्कुल सही सर, अल्केन में सिग्मा बॉन्ड होता है। अब सिग्मा बॉन्ड एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, बिल्कुल होता है, और स्ट्रॉन्ग बॉन्ड को तोड़ना मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल है। तो इसका मतलब वहां से बॉन्ड टूटेगा नहीं तो रिएक्शन नहीं होगा। बेटा रिएक्शन कैसे होता है? पुराने बॉन्ड टूटते हैं, नए बॉन्ड बनते हैं। Old bonds are broken and the new bonds are formed and this process is known as reaction. यहां पे पुराने बॉन्ड्स टूटेंगे ना, पुराने बॉन्ड्स तो स्ट्रांग है तो टूटेंगे नहीं, टूटेंगे नहीं तो अपना रिएक्शन ही नहीं होगा। लेकिन अब ये तो हम पढ़ चुके हैं, ये हम हाइड्रोकार्बन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये तो बहुत लेस रिएक्टिव था, इसीलिए इसको पैराफिन्स बोला जाता है। बट इसको, अच्छा अल्कीन्स को ओलेफिन्स बोला जाता था, याद है ना, ऑयल फॉर्मिंग टेंडेंसी। ठीक है, अब यहां पे आइए, मैंने क्या किया, इसी हाइड्रोकार्बन में से एक हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया। मैंने क्या किया, इसी हाइड्रोकार्बन में से इस हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया और क्या लगा दिया, हेलोजन। हेलोजन लगा दिया X, it may be fluorine, chlorine, bromine, iodine, कोई भी। अब sir halogen family more electronegative है, हाँ, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे डेल्टा निगेटिव चार्ज आता है, ये हमने पढ़ रखा है। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे डेल्टा निगेटिव चार्ज आता है, आ गया। और चूंकि न्यूट्रल रखना है तो सामने वाले पे पॉजिटिव चार्ज डालना पड़ेगा, तो सामने वाले पे मैंने पॉजिटिव चार्ज भी डाल दिया।
अब देखना अल्केन में ऐसा कुछ नहीं था, क्यों सर? यहां पे नॉन पोलर ही था, ये सारे बॉन्ड्स लगभग लगभग नॉन पोलर होते हैं। क्यों? क्योंकि सर जो इनका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस है ना वेरी लेस होता है, 0.4 होता है। कार्बन का 2.1 इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, हाइड्रोजन का, कार्बन का 2.5, इसका हाइड्रोजन का 2.1, तो जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस है 0.4 है, it's almost close to zero. Electronegativity बहुत कम है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम है तो बॉन्ड तोड़ना आसान नहीं होगा, पोलैरिटी डेवलप नहीं होगी इसमें। लेकिन यहां पे सर एक तो बहुत हाई इलेक्ट्रोनिगेटिव है, अगर मान लो एक्स के जगह फ्लोरीन रखूं तो फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी 4, कार्बन की बात करूं तो वो होता है बेटा 2.5, तो इसमें इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस अच्छा खासा आ गया, 1.5 का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस आ गया, तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा आ गया तो पोलैरिटी डेवलप हो जाएगा। पोलैरिटी का मतलब एक के ऊपर नेगेटिव दूसरे के ऊपर पॉजिटिव, पोल्स डेवलप हो गए, चार्जेस डेवलप हो गए, पोल्स का मतलब चार्ज। अब यहां पे पोलैरिटी डेवलप हो गया। अब इससे हुआ क्या, इससे फायदा क्या हुआ, पोलैरिटी डेवलप होने से फायदा क्या हुआ है सुनेंगे, just a second. Polarity develop होने से फायदा यह हुआ, अब इसके पास नेगेटिव चार्ज चला गया, तो मान लो रिएक्शन में, मान लो हमारे पास कुछ ऐसा कंपाउंड है, कोई ऐसा स्पेशी है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो, मान लो H plus है, तो क्या इस प्लस और माइनस में कुछ ना कुछ होगा, गुटरगू होगा यहां पे। मान लो बेटा मेरे पास O minus है, तो यहां पे ऑलरेडी प्लस है, तो O minus और प्लस के बीच में गुटरगू होगा, अरे होगा ना, बिल्कुल। तो आप देख लो बेटा ये माइनस और ये प्लस आने से रिएक्शन करने की टेंडेंसी बढ़ गई। अल्केन लेस रिएक्टिव है क्योंकि इनमें पोलैरिटी नहीं है, पोलैरिटी बहुत कम है, 0.4 है, बट यहां पे जो पोलैरिटी आया है वो 1.5 के लगभग आ रहा है फ्लोरीन के केस में, और पोलैरिटी ज्यादा है इसलिए यहां पे मोर रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव। अब ये मोर रिएक्टिव हो गया। अब समझते हैं मोर रिएक्टिव क्या हुआ। तो इतना तो बात समझ में आ गया कि अल्केन्स से ज्यादा रिएक्शन देगा। अब ये क्या होते हैं, अल्केन्स में ज्यादा रिएक्शन देगा। अब देखेंगे ये कहां कहां इस्तेमाल आते हैं, यूजेस। तो देखना बेटा ये एंटीबायोटिक्स में इस्तेमाल आते हैं, जो आप दवा खाते हैं ना, फार्मास्यूटिकल कंपनीज के लिए, बहुत फार्मास्यूटिकल कंपनीज के लिए ना, ठीक है, ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज में बहुत इस्तेमाल आते हैं। अब समझेंगे एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटी इंफ्लेमेटरी कहीं पे सूजन या वो सब चीज हो जाती है तो उसके लिए भी हम अल्काइल हैलाइड उसमें इस्तेमाल करते हैं। एंटी इम्यूनोसप्रेसेंट, कई बार आपने पढ़ा होगा ऐसी डिजीज होती है जो अपनी इम्यून सिस्टम ही आपको डिजीज पैदा कर देती है, अपने आपके खुद ही जो हार्मोन्स होते हैं, इम्यून्स होते हैं, वही आपके लिए डेंजरस हो जाते हैं। तो वैसे तो फायदेमंद होता है, बट एक्सेस हो जाए तो आपके लिए खतरनाक हो सकता है। तो एक्सेस अगर हो जाए तो उसको सप्रेस करने के लिए भी हम अल्काइल हैलाइड का इस्तेमाल करते हैं। कई बार ये सॉल्वेंट की तरह इस्तेमाल करते हैं। आपने पढ़ा है B R two C C L four hydrocarbon chapter में इस्तेमाल आता है। ये रिएक्शन होता है इस तरह का, उसमें हम लेते हैं बी आर टू और लेते हैं सी सी एल फोर। तो ये, ये क्या है सर, मीथेन में से चारों हाइड्रोजन हटाने के बाद ये बना है। मीथेन में से चार हाइड्रोजन हटा दिया और चार क्लोरीन लगा दिया, तो ये देखो सर ये सॉल्वेंट का काम कर रहा है, बहुत बढ़िया।
अब देखिएगा सर, ये टेफ्लॉन टेप, वो जो प्लम्बर में आपके यहाँ आता होगा तो प्लम्बर वो जो टेप इस्तेमाल करता है, या फिर मेडिकल कभी मान लो कट फट लगता है तो देखते हो आप उस पर टेप से चिपकाया जाता है, वो जो टेफ्लॉन होता है ना उसमें भी अल्काइल हैलाइड का इस्तेमाल होता है। फायर एक्सटिंग्विशर आग लगाने के बाद उसमें भी अल्काइल हैलाइड का इस्तेमाल होता है। बेटा ड्राई क्लीनिंग और जो लॉन्ड्री सर्विसेज है वहाँ भी अल्काइल हैलाइड का इस्तेमाल करता है। तो अल्काइल हैलाइड का यूजेस भी है, ठीक है, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट, अब आते हैं कोई भी रिएक्शन कैसे होता है। हम अल्काइल हैलाइड की रिएक्शन सभी पढ़ेंगे, इसके अंदर हम एस एन वन रिएक्शन पढ़ेंगे, एस एन टू रिएक्शन पढ़ेंगे, ई वन रिएक्शन पढ़ेंगे, ई टू रिएक्शन पढ़ेंगे, उसके बाद इसमें एल्डोल होगा, कैनिजारो होगा, नोवेंजेल होगा, बहुत सारे रिएक्शंस आगे आने वाले हैं, ठीक है। बट रिएक्शंस की बेसिक तब स्ट्रॉन्ग कर लो, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, तब जाके आगे बहुत परेशानी नहीं आएगी। लेकिन रिएक्शंस की बेसिक्स ही नहीं पता होती है तो दिक्कत हो जाती है। अब देखना रिएक्शन का एक लाइन का बेसिक होगा। अब सब लोग मुझे बताना कमेंट्स में कि कोई भी रिएक्शन, मान लो आपको कोई नया बॉन्ड बनाना है, आप अपने लाइफ से रिलेट करना, मान लो किसी नए इंसान से आप मिले हो, वो आपको पसंद आ गया, कहानी इंटरेस्टिंग है, अब आप लोग बहुत गौर से सुनोगे। तो कोई नए इंसान से आप मिलने जा रहे हो, मान लो ऑलरेडी आप किसी और को पसंद करते हो, तो कोई नया पसंद जल्दी नहीं आता है, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, और आप सब लोग एक्सेप्शंस में माहिर हैं। आप अगर किसी और को पसंद करते हो तो नया कोई पसंद नहीं आएगा, ऐसा जनरल रूल होता है, general, but exceptions are there. VT sir का केस अलग है, वीटी सर को ना पहले पसंद था ना पहले अभी पसंद है, मुझे पता है आप सब लोग कमेंट्स में मेरे बारे में पूछ रहे होंगे। आगे आते हैं, अब ऑर्गेनिक का रिएक्शन भी वैसे ही है, आपको अपनी लाइफ में किसी नए के पास जाने के लिए पुराने बॉन्ड को तोड़ना पड़ेगा। पहले पुराने बॉन्ड टूटेंगे तभी आप नए बॉन्ड की तरफ जा सकते हो, ठीक है ना। वैसे ही ऑर्गेनिक का भी है कि नए रिएक्शन करने के बाद क्या होता है, नया बॉन्ड बनता है, ठीक है ना। तो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने के लिए नया बॉन्ड बनना पड़ेगा, तो नया बॉन्ड तभी बनेगा जब पुराने बॉन्ड टूटेंगे। तो कोई भी रिएक्शन करने का सिंपल तरीका अगर आप समझो तो old bonds are broken and the new bonds are formed. अगर आप इस फंडा को अपना लो तो रिएक्शन के प्रोडक्ट रटोगे नहीं, लिख लोगे। कैसे मैं बताता हूं, कोई भी रिएक्शन को ओल्ड बॉन्ड्स जो होते हैं ना, it must be broken and the new ones must be formed, any process in any chemical reaction, ठीक है ना। आगे आते हैं, अब कोई भी केमिकल रिएक्शन के अंदर कौन कौन सी चीज उस रिएक्शन में इन्वॉल्व होती है। तो सबसे पहले मैं बताता हूं, कोई भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का रिएक्शन ले लो, चाहे आप जो हमने पढ़ रखा है, चाहे हम जो आगे पढ़ने वाले हैं, कोई भी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रिएक्शन को करने के लिए आपको सबस्ट्रेट का रिक्वायरमेंट पड़ेगा। सबस्ट्रेट क्या होता है? जो रिएक्टेंट्स हैं जिसके ऊपर अटैक होता है, समझ रहे हो? जिसके ऊपर अटैक होगा, इसी देसी लैंग्वेज में पढ़ोगे तो समझ आएगा। सबस्ट्रेट क्या है? जिसके ऊपर अटैक होगा। अभी डेफिनेशंस वगैरह पूरा क्लियर होगा क्योंकि हम एक एक करके सबके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी समझते हैं सबस्ट्रेट कौन है, जिसके ऊपर अटैक हो। अटैकिंग स्पेसी क्या होता है? जो अटैक करने वाला है। बेटा आप किसी से मान लो कोई पसंद आ रहा है, मान लो आपको भी कोई नया बॉन्ड बनाना है, तो आप क्या करोगे? आप भी अटैक करोगे। इनफैक्ट अटैक तो नहीं करोगे, आप जाओगे, अप्रोच करोगे। सिमिलरली ये जो है ना, ये आप ही आप हैं, अटैकिंग स्पेसी हैं। आप अप्रोच करोगे, किस पर करोगे वो है आपका सबस्ट्रेट। डेली लाइफ से रिलेट करो, ठीक है ना। तो आपके सामने वाला, अच्छा मैं क्या बताऊं, लड़के बदनाम कर देता हूं मैं कि सर ऐसे तो लड़कियां भी होती है। तो बेटा ये केस वाइसा वर्सा लड़कियों में भी एप्लीकेबल होता है। तो ज्यादातर केस जो होता है लड़के बदनाम है, इसलिए मैं लड़कों का नाम ले रहा हूं। अब समझिएगा, सबस्ट्रेट की हम बात कर रहे हैं। सबस्ट्रेट कौन है? जिस पर अटैक होगा, सामने वाला ही substrate. S for substrate, S for सामने वाला। उसके बाद बेटा अटैकिंग स्पेसी वो आप हो। तीसरी बात, ट्रांजिशन स्टेट बनेगा। जब ये अटैकिंग स्पेसी इस पर अटैक मारेगा, जब आप किसी पे अप्रोच करोगे तो हो सकता है कई सारे केसेस बन जाए। हो सकता है कि बेटा इधर रेड हो जाए, हो सकता है कि दो चार गालियां सुनने को मिले, हो सकता है कि आपके नाम का एफआईआर हो जाए, हो सकता है कि कुछ you know अच्छा भी हो सकता है आपके साथ, बुरा ही नहीं होता हमारे साथ। चलिए तो आप देखना बेटा, जब ये अटैकिंग स्पेसी सबस्ट्रेट पे अटैक करेगा तो एक ट्रांजिशन स्टेट बनता है। हमें पता नहीं उसमें क्या होगा, कुछ भी हो सकता है ट्रांजिशन स्टेट में। तो हम ट्रांजिशन स्टेट के बारे में पढ़ेंगे। अभी अभी फाइनल नहीं हुआ, मतलब ऐसा थोड़ी आपने अप्रोच किया और अगले दिन शादी होगी। बेटा आप अप्रोच करते हो, फिर एक स्टेट बनता है ट्रांजिशन स्टेट। देखा जाता है कि अगर सही होगा तो आगे चलेंगे, नहीं सही होगा तो ये स्टॉप कर देंगे, ऐसे ही होता है। चलिए अब आप सब लोगों को लग रहा होगा यार ये वीटी सर को कैसे पता है मेरे बारे में। बेटा मुझे कुछ नहीं पता है, आप ऐसे मत सोचो कि यार मेरे बारे में कैसे पता चल गया। आप सब लोग क्या कर रहे हो सब मुझे पता है, ठीक है ना। सुनो हमारी वीटी सर को सब पता है, इसके बारे में सब कुछ पता होता है, ठीक है। हाँ जी, थोड़ा आपसे चर्चा भी कर लें। अच्छा प्रेसिडेंट, ओह माय गॉड, ये सब सुबह वाले बच्चे हैं, चलो इधर आओ। फिर जो होता है ना स्टेबिलिटी ऑफ द प्रोडक्ट, ठीक है। अब एक कुछ ट्रांजिशन फेज बनेगा, ठीक है ना, उसमें ना ही आप पहले जैसे रहे हैं, ना ही आप नया बॉन्ड बना पाए हैं। ये ट्रांजिशन स्टेट हो गया कि पुराने बॉन्ड भी वीक हो चुके, तभी तो आपने दूसरे को अप्रोच किया, तभी तो आपने दूसरे पर अटैक किया, और नए बॉन्ड भी नए बॉन्ड भी नहीं बन पाए हैं अभी, अभी फाइनल स्टेज नहीं पहुंचे हो। लेकिन कुछ देर के बाद अब डिसाइड हो जाएगा कि क्या अगर आपका ट्रांजिशन स्टेट स्टेबल रहा, अगर वो वाला पीरियड जब पुराने बॉन्ड टूट चुके हो, नए के लिए अप्रोच कर चुके हो, वो वाला फेज आपका सही रहा, वो स्टेबल रहा, तो फिर प्रोडक्ट बन जाएगा।
अब अगर मान लो, अगर नॉर्मल सिचुएशंस में ऐसा नहीं हो रहा है कि बेटा इसने इस पे अटैक किया, स्टेबल हो गया ट्रांजिशन स्टेट और अपना प्रोडक्ट बन गया, अपना फाइनल एम आ गया, अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हम मदद लेते हैं बेटा टेम्परेचर की। We take help from temperature कि हो सकता है सर टेम्परेचर बढ़ाओ, कुछ थोड़ा सा you know greeting cards वगैरह दो, कुछ गुब्बारे वगैरह दो जाके, कुछ वहां पे टेडी बियर वगैरह जाके, तो हो सकता है टेम्परेचर कुछ काम करा दे, हो सकता है temperature stability of the product बना दे। नहीं हो तो उसको कहीं और मूवी वूवी ले जाने की कोशिश करो, कुछ और करो। सॉल्वेंट भी इसमें इस्तेमाल करो। सॉल्वेंट क्या होता है? Solvent is a medium for a reaction. बेटा आपको कोई रिएक्शन करना है, मान लो आपको किसी से मिलना है, तो आप क्या करोगे? You will go in hotels, restaurants और सम सिनेमा हॉल और सम समवेयर एल्स। या फिर कई लोग आपके जैसे होते हैं जो गांव के बगीचे में पेड़ के पीछे सब होते हैं, ठीक है ना। मैं फिर से बता रहा हूं, आपकी स्टोरी मुझे नहीं पता है, इन जनरल बोल रहा हूं, आप ऐसे ही उस भाव से ना सोचे कि मेरी स्टोरी इनको कैसे पता लगी। दूसरी बात, हाँ, सॉल्वेंट इज अ मीडियम। जैसे आप रेस्टोरेंट जाओगे, मिलोगे, आप हो सकता है कि पार्क में मिलो बेटा, आप हो सकता है कि कहीं कोई फाइव स्टार होटल में मिलो, तो या हो सकता है कॉलेज कैंटीन में मिलो, कुछ भी हो सकता है, हो सकता है स्कूल के कैंटीन, हो सकता है बेटा स्कूल के प्ले, कुछ भी हो सकता है। तो solvent is a medium of our reaction. तो आपका मीडियम कुछ और होता है, सॉल्वेंट यहां पे उसका मीडियम होता है। ये क्या करता है? रिएक्टेंट और प्रोडक्ट को मिलाने का काम करता है, पास लाने का काम करता है, एक प्लेटफॉर्म देता है कि आप दोनों आ जाओ, यहां पे बैठो और सोचो, ट्रांजिशन स्टेट बनाओ, हो सके तो प्रोडक्ट बन जाए। उसके बाद orientation is the most important. बेटा मान लो आप किसी से मिलने जा रहे हो और आपने क्या करा कि ऐसे ही तेरे नाम सलमान खान जैसा बना लिया और उसको रेड रेड कलर में कर लिया, और फिर आप सोच रहे हैं कि मेरा तो प्रोडक्ट बन जाएगा। तो ज्यादातर चांसेस हैं कि बेटा जो ट्रांजिशन स्टेट है वो आपका गड़बड़ हो सकता है, ये जो प्रोडक्ट है वो आपका गड़बड़ हो सकता है। ओरिएंटेशन बहुत सही होना चाहिए, तरीका बहुत सही होना चाहिए सब भी। ये नहीं कि अब गए ऐसे वैसे करके कॉलर वॉलर करके और बोला कि I am waiting here, ऐसा तो हो सकता है कि बेटा प्रोडक्ट ना बन पाए। तो देखिएगा रिएक्शन भी वैसे ही है, सेवन कंडीशंस पर रिएक्शन डिपेंड करती है और इन्हीं सेवन कंडीशंस की डीप स्टडी अपने को करनी है। क्या क्या चाहिए देखना। एक तो जिस किसी को अप्रोच करने के लिए चाहिए, आप तो किसी को अप्रोच करोगे ना, यस, तो सबस्ट्रेट इज दैट स्पेसी कि जिस पर अटैक होगा, जिसको अप्रोच होगा, तो दैट इज सबस्ट्रेट। और कोई तो चाहिए जो अप्रोच करे, कोई तो चाहिए जो अटैक करे, वो होता है अटैकिंग स्पेसी। अब एक बार अप्रोच कर लिया, एक बार अटैक हो गया, तो अब आपने फरमान पहुंचा दिया है, अब वेट करेंगे ट्रांजिशन स्टेट बनेगा। तो वेट करने के बाद ट्रांजिशन स्टेट बनता है, टीएस इज ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है ना बेटा, TS is what transition state. बहुत बेसिक को क्लियर कर रहा हूं, आज का पूरा रिएक्शन जो लेक्चर वन है ये पूरा बेसिक ही है, ठीक है ना। हो सकता है कई बातें सुनी हुई मिले, लेकिन नेक्स्ट क्लास से ही मेन चालू होगा। चलिए अब ट्रांजिशन स्टेट के बाद, इसके बाद फाइनल स्टेट होता है प्रोडक्ट, या तो हां होगा या तो ना होगा। और अगर हां हो गया तो तो जो अपना हीरो है वो बहुत अच्छा, मतलब समझ रहे हो हीरो, आप समझ रहे हो जितने लड़के हैं उनको बोल रहा हूं मैं, और कई बार हीरोइन है तो हीरो हीरोइन क्या होंगे, खुश हो जाएंगे। अगर हीरो हीरोइन को सब सही लगा, ट्रांजिशन स्टेट का फेज सही लगा तो तो प्रोडक्ट बन जाएगा। अगर नहीं बनेगा तो कोशिश करिए थोड़ा सा हीट देने की, उससे भी नहीं हुआ तो कोशिश करिए रेस्टोरेंट या फिर उसमें मीडियम में मिलने की। अगर उससे भी नहीं हुआ तो कोशिश करिए सही स्टाइल में जाने की, सभ्य बनने की, विटी सर की तरह, तो हो सकता है काम बन जाए। नेक्स्ट कंडीशन इज बेटा, अब सबसे पहले हम ये रिएक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इन्हीं सेवन चीजों को अगर दिमाग में आपने बिठा लिया तो कोई भी रिएक्शन का प्रोडक्ट आप आसानी से लिख सकते हैं। अब कई बार मैं क्या करूंगा कि बोल दूंगा कि ये टेम्परेचर जो है वो हाई पे होता है, हाई टेम्परेचर पे ये रिएक्शन होगा, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि वो टेम्परेचर की जरूरत क्यों पड़ी, इसका मतलब ट्रांजिशन स्टेट कमजोर होगा। मैं बोलूंगा कि इसमें ये सॉल्वेंट इस्तेमाल हुआ, सॉल्वेंट की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि इसमें ट्रांजिशन स्टेट कमजोर होगा। और वही अपने को जब बेसिक्स क्लियर होगा ना तो जाके रिएक्शन के प्रोडक्ट बिना रटे आप लिख पाओगे। आगे देखो इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है। अब हम दो चीजें पढ़ेंगे बेसिकली, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल। सब लोग मुझे क्या बता सकते हो कि इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? बता सकते हो इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? फाइल का मतलब क्या होता है? लव, मतलब रिएक्शन भी आपके जनरल जिंदगी ही है, ठीक है ना बेटा? यस, कटरीना कैफ, अबे कैफ कटरीना हीरोइन इज क्या कर गया इन्होंने, कटरीना कैफ, ओके ठीक है, कटरीना कैप लिखा है इन्होंने, कैप नहीं होता, टोपी है वो कैप, कटरीना कैफ है वो, के ए I F, ठीक है। Yes, electron lover, wow amazing. Electro मतलब इलेक्ट्रॉन और फाइल का मतलब लवर, जो इलेक्ट्रॉन को पसंद करे। बेटा इलेक्ट्रॉन कौन सा चार्ज होता है? आप बोलोगे सर नेगेटिव चार्ज होता है। दैट मींस नेगेटिव चार्ज को कौन पसंद करेगा? नेगेटिव चार्ज का लवर कौन होगा? Positive charge. तो देखेंगे इलेक्ट्रॉन का लवर कौन होगा? An electrophile is a positively charged species. An electrophile is a positive charge species. That means अगर किसी पे पॉजिटिव चार्ज है तो वो इलेक्ट्रोफाइल है, ये तो मैं आंख बंद करके मान लिया। दूसरी बात सुनो बेटा, दूसरी बात सुनो जमूरो, जमूरो दूसरी बात यह है कि इलेक्ट्रॉन को लव कौन करेगा? जिसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत हो। बेटा आप किससे लव करते हो? पेरेंट्स से, ऑब्वियसली पेरेंट्स से, कुछ और मत लिख देना। आप किससे लव करते हो? NEET से, और कुछ नहीं। नहीं तो बेटा घर पे भी पहुंचा देता हूं मैं। तो दूसरी बात क्या है, ये इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोफाइल क्या है? इलेक्ट्रॉन को लव करे। नेगेटिव चार्ज को कौन लव करेगा? जो खुद पॉजिटिव चार्ज हो। तो electrophile is electron lover, so electrophile is positively charge species. बहुत बढ़िया। अब ये पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज हैं, अब ये पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज हैं। दूसरा भी टाइप का एक ऐसा आप सोचो जो इलेक्ट्रॉन को लव करेगा। मान लो मेरे पास ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, मेरे पास मान लो छह इलेक्ट्रॉन है, जैसे B F three molecule, B H three molecule. बेटा मेरे पास छह इलेक्ट्रॉन है, मुझे दो इलेक्ट्रॉन दे दो तो मैं ऑक्टेट कंप्लीट हो जाऊंगा, मैं स्टेबल हो जाऊंगा और मजा आ जाएगा।
समझना बेटा मुझे, अच्छा बेटा एक बात बताओ, पैसे की जरूरत किसको है, जो गरीब है या जो अमीर है? ऑब्वियसली जो गरीब है। तो ठीक है, नेगेटिव चार्ज की जरूरत किसको है? पॉजिटिवली चार्ज स्पेसी को, क्योंकि ये गरीब है। लेकिन गरीब दो तरह के होते हैं, एक तो नॉर्मल गरीब होते हैं जिसको पैसे दो ना दो तो भी अपना काम चल ही रहा है, लेकिन एक बेहद गरीब होते हैं, उनको तो पैसे चाहिए ही चाहिए, उसके बिना तो वो काम बिगड़ सकता है। तो देखना वही बात है, ये गरीब है और एक होता है ये बेहद गरीब है और एक होता है गरीब टाइप इंसान, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, मतलब इसके पास छह इलेक्ट्रॉन है, दो दे दो तो काम हो जाएगा। तो पॉजिटिव चार्ज भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो। यहां पे इलेक्ट्रॉन की बहुत ज्यादा कमी हो गई तभी जाके चार्ज डेवलप हो गया, यहां पे उतनी ज्यादा कमी नहीं है तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, पर ठीक ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल जो होते हैं वो लुईस एसिड होते हैं। क्यों ऐसा सर? ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन कम है वो भी एक्सेप्ट करेगा, पॉजिटिव चार्ज भी एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज को नेगेटिव चाहिए। तो या तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो या तो पॉजिटिवली चार्ज हो, दोनों इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्टर होते हैं और इलेक्ट्रॉन के एक्सेप्टर को हम लुईस एसिड बोलते हैं, देयरफॉर लुईस एसिड इसको बोला जाता है इलेक्ट्रोफाइल को। ठीक है सर। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रोफाइल्स दो तरह के होते हैं, एक है पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोफाइल्स, कहीं भी आप देख लो, मैंने एग्जांपल के तौर पे आप लोग लिखा हुआ है, या तो H plus ले लो, पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोफाइल होगा, Br plus positive charge electrophile होगा, पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रोफाइल होगा, you can see positive charge electrophile होगा। नेक्स्ट, हो सकता है वो न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल हो। दो तरह के इलेक्ट्रोफाइल समझाया, या तो पॉजिटिव चार्ज हो या तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो। पॉजिटिव चार्ज वाला तो अभी अभी एग्जांपल भी बता दिया, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट वाले को हम बोलते हैं न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल। चलिए, न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? ऐसे इलेक्ट्रोफाइल जिनका इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, जिनके पास आठ इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो वो क्या करते हैं, वो खोजते रहते हैं कि कहीं से मुझे दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए, वो खोजते रहते हैं कहीं से मुझे दो इलेक्ट्रॉन मिल जाए तो मैं गले लगा लूं और मैं स्टेबल हो जाऊं। आप में भी कई लोग खोज रहे होंगे कि काश कोई मिल जाए गले लगाने के लिए और मैं स्टेबल हो जाऊं। उसी तरह ये न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल हैं, ये क्या कहते हैं, इनका खुद का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है। अब ऑक्टेट इनकम्प्लीट है तो क्या करेंगे, इनके पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है, खाली, इनके यहां पे बहुत खाली पड़ा हुआ है, ठीक है ना, बहुत खाली इंसान है, तो क्या करेगा, दूसरों को बोलेगा आ जाओ गले लगा लो। तो क्या करेगा बेटा, गले लगाने के लिए, जैसे ये देखो SO3 की बात करूं, सल्फर ने SO3 की अगर मैं बात करूं तो ये देखो कितने बॉन्ड बने यहां पे, SO2 है बेटा, ये SO3 नहीं है, दिस इज SO2, ठीक है ना, यस।
चलो इनकम्प्लीट ऑक्टेट होने की वजह से SO3 में तो कैसे होगा, ठीक है, SO3 हटा दीजिए, SO2 SO3 हटा दीजिए, गलत लिखा हुआ है यहां पे, राइट, इसकी बात नहीं करते। अब BF3 की बात करते हैं। हाँ जी, BF3 में देख लो, BF3 में मेरे पास तीन फ्लोरीन एटम है, कितने बॉन्ड बने हैं आप ही बताना। सर मुझे दिख रहे हैं दो लेफ्ट में और एक राइट में, that means we have three bonds formed here. एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर? दो। बेटा एक बॉन्ड बनने के लिए दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग जरूरी है, तीन बॉन्ड बनने के लिए छह इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग जरूरी है, that means we have six electrons involved. अब बेटा छह इलेक्ट्रॉन है तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट के लिए आठ इलेक्ट्रॉन की होनी जरूरी है, that means octet से कम है, ऑक्टेट से दो इलेक्ट्रॉन की कमी है यहां पे, therefore we we write it as electron deficient compound. तो हम क्या बोलते हैं इसको? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड बोलते हैं। क्यों? आठ नहीं है ना, छह, इलेक्ट्रॉन कम है, डेफिशिएंट। तो जैसे BF3 की बात करो, तीन बॉन्ड है, छह electron, electron deficient. AlCl3 तीन बॉन्ड है, छह electron, electron deficient. Zn plus two again electron deficient. FeCl3 electron deficient. RCOCl, RCOCl is like this, RCOCl is like this, ठीक है ना, ये भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं एंड सो, ठीक है ना। ये एसिड हैलाइड है और एनहाइड्राइड भी अपना इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। तो ये सारे क्या है बेटा? न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल्स होते हैं। तो दो तरह के इलेक्ट्रोफाइल्स हमने पढ़ा, एक होता है जिसपे पॉजिटिव चार्ज दिख जाए और एक जहां पे ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो, ठीक है। अब कई लोगों को यहां पे डाउट, डाउट आया होगा कि सर इसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट बताइए, कई लोगों को डाउट यहां आया होगा और कई लोगों को डाउट यहां आया। अगर आया है तो अभी के लिए तो देख लीजिए, थोड़ी देर बाद इसकी चर्चा डिटेल में होने वाली है। नेक्स्ट न्यूक्लियोफाइल पे आते हैं, न्यूक्लियस लविंग। बेटा न्यूक्लियस में क्या क्या होता है? एक एटम के न्यूक्लियस में क्या होता है? आप बोलोगे सर एटम के न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, होते हैं क्या? बिल्कुल। अब एटम के न्यूक्लियस में या तो प्रोटॉन होगा या तो न्यूट्रॉन होगा। न्यूट्रॉन के पास तो कोई चार्ज ही नहीं होता, तो बचा प्रोटॉन, और प्रोटॉन के पास पॉजिटिव चार्ज होता है। That means overall nucleus के पास पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। अगर मेरे पास पॉजिटिव चार्ज है तो मैं किसको प्यार करूंगा? नेगेटिव चार्ज को। That means nucleus loving, जो न्यू, सॉरी, हाँ क्या है ये? न्यूक्लियस लविंग, बहुत अच्छी बात है। न्यूक्लियस के अंदर क्या है? प्रोटॉन्स है। That means क्या मैं इसको लिख दूं positive charge loving, nucleus loving, या फिर मैं इसको प्रोटॉन लविंग, या फिर मैं इसको पॉजिटिव चार्ज लविंग लिख दूं? बिल्कुल पॉजिटिव चार्ज लविंग लिख दीजिए। Nucleus loving, positive charge loving, बहुत अच्छा। पॉजिटिव चार्ज को कौन लव करेगा? जिसके पास ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज हो, जिसके पास ऑलरेडी एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स हो। ऐसे, ऐसे स्पीसीज जिसके पास एटलीस्ट लोन पेयर हो। अच्छा लोन पेयर क्या होता है सर? दो इलेक्ट्रॉन का pair is lone pair, the pair of two electrons is lone pair. अच्छा सर दो इलेक्ट्रॉन, अच्छा इलेक्ट्रॉन कौन से चार्ज होते हैं? Negative charge. That means lone pair का मतलब कह रहा है कि इसके पास नेगेटिव चार्ज है। अच्छा नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव को लव करेगा ना बेटा, तभी तो पॉजिटिव चार्ज लविंग हुआ, तभी तो न्यूक्लियस लविंग हुआ, तभी तो इसको न्यूक्लियोफाइल बोल रहे हैं। तो जहां भी लोन पेयर दिख जाए that means वो न्यूक्लियोफाइल है।
उसके बाद बेटा जिसके पास नेगेटिव चार्ज हो, जिसके पास नेगेटिव चार्ज हो, तो नेगेटिव चार्ज हो तो देखो, जैसे एग्जांपल के लिए न्यूक्लियोफाइल हमेशा एक लुईस बेस होता है, इलेक्ट्रोफाइल एक्सेप्ट करते हैं, acceptors are acid, nucleophiles donate करते हैं, डोनेटर, डोनर्स आर बेस। तो ये लुईस बेस है, वो लुईस एसिड था। अब जैसे यहाँ पे आप देखोगे वाटर की बात करो तो यहाँ पे लोन पेयर है, दैट मींस ये क्या करेगा बेटा, डोनेट करेगा, लोन पेयर है डोनेट हो जाएगा। अमोनिया की बात करो, नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, डोनेट हो जाएगा। नेगेटिव चार्ज है plus loving, nucleus loving, negative charge है प्लस लविंग, नेगेटिव चार्ज है प्लस लविंग, नेगेटिव चार्ज है प्लस लविंग। तो if you have a negative charge और you have a lone pair, तो ये हमेशा न्यूक्लियोफाइल होगा। अब आते हैं न्यूक्लियोफाइल किस तरीके के होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं। तो बेटा न्यूक्लियोफाइल तीन टाइप के होते हैं। पहला टाइप है निगेटिवली चार्ज स्पीसीज, जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज हो वो नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियोफाइल होगा बेटा। देखना जैसे एग्जांपल के तौर पे आप देख लो, H minus, O H minus, O minus, R, O H, O R minus है, O H minus, O R minus, C S three minus, जिस पे भी आपको दिख जाए ना बेटा, जिस पे भी आपको दिख जाए माइनस चार्ज, वो नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियोफाइल है। न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल में कौन आएँगे, जिसके पास लोन पेयर हो, इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है बट लोन पेयर तो है। अब लोन पेयर ही यहाँ पे चार्ज का काम कर रहा है, क्योंकि लोन पेयर का मतलब दो इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन आ गए दैट मींस नेगेटिवली चार्ज। तो यहाँ पे देख लो, जिसके पास नेगेटिव चार्ज उसको नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियोफाइल, जिसके पास लोन पेयर उसको न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल। यहाँ तक सब बात समझ में आई है क्या? यस। अब तीसरा टाइप जो है ये नया टाइप है, ये आपको आप अभी पढ़ने को रिएक्शंस में मिलेंगे। तो अब देख रहे हैं तीसरा टाइप जो है वो है पाई बॉन्डेड ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड। क्या होता है पाई बॉन्डेड? तो देखना, मैं बेंजीन रिंग का एग्जांपल आपको लेता हूँ। बेंजीन रिंग का हाइब्रिड कैसा ऐसा बना सकते हैं क्या बेटा? बेंजीन रिंग का हाइब्रिड ऐसा बना सकते हैं? बिल्कुल। ये हाइब्रिड क्या बताता है? ये पाई बॉन्ड, ये हाइब्रिड बताता है कि pi electron density, pi electrons पूरे रिंग में घूम रहा है। What do you mean by this hybrid? इस हाइब्रिड को थोड़ा सा और एक्सपेंडेड वे में देखो, इस बेटा हाइब्रिड को और एक्सपेंडेड वे में देखो तो ये बताता है कि नेगेटिव चार्ज जो है, जो पाई डेंसिटी है यहाँ पे, नेगेटिव चार्ज नहीं, जो पाई डेंसिटी है वो इस पूरे कार्बन के चार छह कार्बन में घूम रहा है। That means pi electrons are delocalised, that means pi electrons यहाँ से यहाँ डोनेट हो सकते हैं। पाई इलेक्ट्रॉन्स वीक इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पाई बॉन्ड वीक बॉन्ड होता है, तो क्या ये इजीली डोनेट हो सकता है? यहाँ से जो पाई बॉन्ड है वो इजीली डोनेट हो सकता है। जैसे मैं इथीन की बात करूँ तो यहाँ भी सर हमारे पास पाई बॉन्ड वीक बॉन्ड है, तो ये भी डोनेट हो सकता है। तो डोनर्स आर न्यूक्लियोफाइल। अच्छा ये, ये न्यूक्लियोफाइल कैसे हुआ? ये प्लस, अरे सर ये पाई इलेक्ट्रॉन्स है ना, पाई इलेक्ट्रॉन्स है ना, तो ये खुद नेगेटिव चार्ज है ना, तो ये प्लस को लव करेगा ना, देयरफॉर न्यूक्लियोफाइल हुआ ना।
बात समझ में आ रही है? यस। तो देखना, organic compound containing carbon carbon complete bond, ठीक है ना, कार्बन कार्बन, और यहां पे लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉन क्लाउड जिसके पास हो, पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है। यहां पे देखो सर पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, यहां पे देखो सर पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next ambidentate nucleophile. Ambidentate nucleophile क्या होता है? एक से ज्यादा न्यूक्लियोफाइल्स एक ही एटम में। जैसे मान लो, मान लो मैं सीएन की बात करता हूं, मान लो मैं सीएन की बात करता हूं, सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसमें नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर होता है, बहुत बढ़िया। इसमें कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, तो जब भी कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज देखो that means carbon के ऊपर लोन पेयर होता है। कहीं भी पूरे ऑर्गेनिक में कार्बन के ऊपर negative charge, that means it is a lone pair. अच्छा, तो सर यहां नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है क्या? हाँ, लोन पेयर है, डोनेट कर सकता है। सर यहां नेगेटिव चार्ज भी डोनेट कर सकता है क्या? बिल्कुल डोनेट कर सकता है, नेगेटिव चार्ज है, हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, डोनेट कर सकता है। एक ही कंपाउंड में बेटा ये भी डोनेट कर सकता है, ये भी डोनेट कर सकता है। तो अगर ऐसा केस आए कि in a single molecule if you have more than one option to donate, it is called as ambidentate. Ambidentate nucleophile कहता है species having two nucleophile sites, यहां कार्बन भी है नाइट्रोजन भी है, it's not two, it's more than two, इससे ज्यादा भी हो सकता है। लेकिन एम्बिडेंटेट की एक खास बात, भले ही एक से ज्यादा न्यूक्लियोफाइल सेंटर हैं, कार्बन भी एक न्यूक्लियोफाइल सेंटर है, नाइट्रोजन भी एक न्यूक्लियोफाइल सेंटर है, बट एट अ टाइम एक समय में केवल या तो कार्बन डोनेट करेगा या तो नाइट्रोजन डोनेट करेगा। एम्बिडेंटेट की खास बात यह होती है कि भले ही एक से ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर है, भले ही कार्बन से भी डोनेट हो सकता है nitrogen, but at a time एक सिंगल टाइम पे बेटा या तो नाइट्रोजन डोनेट करेगा या तो कार्बन डोनेट करेगा। अच्छा, ऐसा क्यों? क्यों दोनों क्यों नहीं डोनेट हो पा रहा? भाई दो सेंटर है तो दोनों से डोनेट हो जाए। अगर एक साथ दोनों डोनेट कर देगा तो इसके पास खुद ये खुद ही इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा। समझ लो बात को। मान लो आपके पास दस लाख रुपए, आपको चैरिटी करनी है, डोनेट करना है, तो आप एक लाख रुपए दे दोगे, बहुत ज्यादा अमाउंट हो गया एक लाख। अगर मान लो बोलेंगे लोग कि आपके पास तो दस लाख है, आप दसों लाख दे डोनेट कर दो, तो आप खुद ही गरीब हो जाओगे। इसके पास बहुत सारे रुपए हैं, सारे डोनेट कर देगा एक साथ, तो इसलिए एट अ टाइम ये केवल कुछ पोर्शन डोनेट करता है, केवल एक ही सेंटर से डोनेट करता है, ठीक है ना? यस, ठीक है ना। But only one can donate, only one can donate at a time, ठीक है ना। Only one lone pair can donate at a time. जैसे NO2 के केस में ये भी डोनेट कर सकता है, ये भी डोनेट कर सकता है। इनफैक्ट इस ऑक्सीजन के पास भी लोन पेयर है, एक से ज्यादा nucleophile centre, but at a time या तो ऑक्सीजन डोनेट करेगा या तो नाइट्रोजन डोनेट करेगा, एंड सो ऑन। इसके दो ही एग्जांपल्स आप देख लो तो काफी है, सीएन और NO2। Next condition question करिएगा एक कि न्यूक्लियोफाइल इनमें से कौन सा ऑप्शन है, A B C D, which is the nucleophile in this, electron deficient है या इलेक्ट्रॉन लेविस एसिड है या क्या है? एक सेकंड बेटा, इसमें न्यूक्लियोफाइल इज, ये ऑप्शन है क्या? यस। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है बेटा? ये nucleophile is nucleus loving. Simply देखो, nucleophile is nothing but it is a nucleus loving. अच्छा, न्यूक्लियस लविंग कौन होता है सर? न्यूक्लियस लविंग का मतलब होता है जो प्रोटॉन, न्यूक्लियस में कौन से चार्ज होते हैं? न्यूक्लियस में सर प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन भी होता है, लेकिन न्यूट्रॉन का कोई चार्ज नहीं होता, तो proton loving. I can also write it as proton loving और I can write it as positive loving, या यू कैन अंडरस्टैंड कि पॉजिटिव चार्ज लविंग। तो पॉजिटिव चार्ज को कौन लव करेगा? या तो खुद ही नेगेटिव चार्ज हो, या तो उसके पास लोन पेयर हो, या तो उसके पास पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो, या तो उसके पास एम्बिडेंटेट, एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल हो, एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल, या तो वो खुद ही एम्बिडेंटेट हो। तो ए ऑप्शन यहां पे करेक्ट है कि इलेक्ट्रॉन रिच होना चाहिए। ये देखो, ये सारे न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन रिच है, ये भी लोन पेयर है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, पाई इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, इसके पास एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल में लोन पेयर ज्यादा है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट क्या होते हैं बेटा? ये तो न्यूक्लियस इलेक्ट्रोफाइल होते हैं। ये क्या होंगे बेटा? इलेक्ट्रोफाइल होंगे। लुईस एसिड इलेक्ट्रोफाइल होता है, पॉजिटिवली चार्ज स्पेसी इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक है। तो एक्चुअली हमने बहुत बेसिक्स कवर किए इस रिएक्शन, इस इस वाले में, ठीक है ना। एक्चुअली जो पढ़ाई होगी वो कल से स्टार्ट होगी इस चैप्टर की। तो हमने बेसिकली यहां तक आज के क्रस्ट में ये है कि इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है और कितने तरह का होता है, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है और कितने तरह का होता है। So this is the basic, very basic, in fact very basic, ठीक है ना। तो कल से एक्चुअली हम S N one, S N two, E one, E two, ये चार वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस, उसके बाद S N one, S N two versus E one, E two, तो आगे के जो चार लेक्चर हैं वहीं से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। वेरी बेसिक क्वेश्चन अगर पूछा जाए, अच्छा इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे गए, एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल के बारे में पूछा गया इसीलिए बताया है, ये नहीं बताया जाता है, स्किप कर दिया जाता है, बट हाँ एनसीईआरटी में है और है इसलिए मैंने बताया। पाई बॉन्डेड के बारे में भी पूछा जा चुका है, इसका लिंक दिया गया है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से, पुराने जमाने में आया है, बट हाँ मैंने सोचा बता दूं क्योंकि आ सकता है, ठीक है। तो आपके आज ही यहीं तक है और कल हम पढ़ेंगे S N one, S N two, E one, E two, ठीक है। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम को। और अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के बारे में मैं आपको बता देता हूं। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन में बेटा आपके पास लाइव क्लास होती है, आप इंटरेक्ट कर सकते हैं एजुकेटर से, live poll, leader board, test series और डाउट क्लैरिफिकेशन सेशंस आपको यहाँ पे मिलते हैं। ये सारी बेनिफिट्स एक रिक्वायर्ड होती है एक एस्पायरेंट को ताकि वो NEET क्रैक कर सके, जेई क्रैक कर सके। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, तो आप अपने लेक्चर्स यहाँ पे ले सकते हैं। अनअकैडमी learning ऐप को डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से। अब आपको बताने की जरूरत नहीं कैसे, जैसे आप साइन अप करो ना, जैसे ही आप साइन अप करो तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में देखना तीन डॉट्स आते हैं, ठीक है ना, ये तीनों लाइन आते हैं, इस पे आपको क्लिक करके प्लस में अपने गोल में सब्सक्रिप्शन लेना।
प्लस में गोल में सब्सक्रिप्शन, ठीक है ना। तो सब्सक्रिप्शन जब लोगे तो आप बाहुबली कोड लगा दोगे। तो देखो बाहुबली कोड लगाने के फायदे होते हैं, एक तो डिस्काउंट मिलता ही है, चलो ठीक है सर। दूसरा, मैं एज अ गाइड आपके लिए अवेलेबल होता हूँ। I can, I will talk to you, I will solve your problems, I will make your time table, I will make, I will guide you कि कैसे पढ़ना है, I will guide you a book, I will guide you a module, मतलब मैं सब कुछ आपके एक प्रिपरेशन के लिए जो एक मेंटोर रिक्वायर्ड होता है तो यहाँ पे मिलता है। तो आप ये ले लो। एक्स्ट्रा बेनिफिट चाहिए कि study planner, syllabus completion, crash courses and all, मतलब यहाँ पे जो भी आपको एक चाहिए होता है वो सब अवेलेबल होता है आइकॉनिक में। इनफैक्ट इसमें आपको एक अलग से मेंटोर मिलता है, ठीक है ना, you will get a mentor. तो if you will apply this Baahubali code then I will be available as a mentor too. साथ में कोई और भी मिलेगा, बट इफ यू अप्लाई तो I I get, you know personally you know time time से आपको मैं यहाँ पे गाइड करता रहूंगा। फिर बेटा ये सब करने के बाद अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप देख लो इतने सारे आपको बेनिफिट्स मिलते हैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में, और अदर चैनल्स को भी देख सकते हैं। बेटा एक काम आप जरूर करना कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस चैनल पे एक कुछ अमेजिंग होगा जनवरी में, आप वेट करो, अमेजिंग होगा जनवरी में, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकॉन जरूर दबा देना, और उसको सरप्राइज भी रहने देते हैं थोड़ा सा, आप सब लोग उसको सोशल मीडिया पे शेयर करें, और फिर हम बताते बताते हैं कि क्या होने वाला है। कुछ अमेजिंग प्लान हो तो रहा है, ठीक है, और कुछ लोग बता भी रहे हैं, ठीक है, तो पता नहीं आप लोगों को कैसे हवा लग जाता है। अच्छा ठीक है, आप सब लोग बहुत ऐसे सूत्र फैला रखे हैं अपने चारों तरफ, है ना, कुछ भी होगा आपको पता लग जाएगा, राइट। लंबा खिंच गया लेक्चर। हाँ, माइंड मैप वाला सेशन बेटा अब स्पेशल क्लास में होगा, मैं आपको शेयर कर दूंगा, इट मे बी टुडे और टुमारो, ठीक है ना बेटा। चलिए, तो आप Baahubali series, Baahubali code apply कर लेंगे और मजा आ जाएगा, ठीक है। वी आर एक्साइटेड, बहुत बढ़िया। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है जी। Thank you so much, take care, bye bye.